सो हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग स्टार्ट करते हैं getting help in Red Hat Enterprise Linux. Linux के अंदर कैसे आप किसी भी manual page को पढ़ सकते हो, कैसे किसी भी पर्टिकुलर ऑप्शन को आप या टॉपिक को रीड कर सकते हो, रिलेटेड कैसे आप manual page फॉलो करेंगे किसी भी कमांड्स या किसी भी सिंटैक्स को रीड करने के लिए। जैसे कि सामने एक पास डब्ल्यू डी कमांड है और इसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए, है ना। कोई भी नई कमांड आपके सामने आता है और उसके बारे में ए टू जेड आप पढ़ना चाहते हैं तो obviously this particular chapter will help you that how to read any manual for any commands और read the documentation for any commands. Okay, तो ये पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आप लोगों को मिलने वाला है। काफ़ी बड़ा चैप्टर है, काफ़ी चीज़ें इसमें सीखने को हैं। हालांकि ये इम्पोर्टेंट उनके लिए है जो लोग लिनक्स में बिल्कुल बिगनर हैं और उनको लिनक्स का मैनुअल फॉलो करने नहीं आता, और एडवांस लोगों के लिए भी है जो लोगों को नहीं पता कि किसी भी कमांड्स के सिनॉप्सिस या ऑप्शंस कैसे यूज़ किए जाते हैं, आर्गुमेंट्स कैसे फाइंड आउट किए जाते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको सीखने को मिलेगा। ओके, तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पे सेशन। हमारे पास ये लिनक्स की मशीन है और मैं यहाँ पे अपनी लिनक्स की मशीन को लॉगिन करता हूँ। लॉगिन करने के बाद सिंपल इसको मैं अपने एक यूज़र से यहाँ पे लॉगिन कर दूंगा। ऑलरेडी ठीक है, रूट यूज़र यहाँ पे लॉगिन है, रूट यूज़र को ही रहने देते हैं। फर्दर हम लोग यहाँ पे सारा काम करते रहेंगे। मैंने लिनक्स की सीरीज़ का दो पार्ट स्टार्ट किया है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में दोनों पार्ट ऐड कर दूंगा। एक पे 50 प्लस वीडियो मैंने शूट कर दिया है, ऑलरेडी अवेलेबल है, आप उसको पढ़ सकते हैं। जो लोग बिल्कुल न्यू हैं लिनक्स पढ़ना चाहते हैं तो बिगनर के लिए पूरा प्लेलिस्ट है, वीडियो डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से फॉलो करें एंड then आप इस वीडियोस पर बाद में आ सकते हैं। बट अगर आप ऑलरेडी लिनक्स इकोसिस्टम में काम करते हैं, exam या RHCSA S और C के training के लिए रेडी हो रहे हैं, तो ये सब चीज़ें आपको काफ़ी हेल्प करेंगी। ओके, तो आ जाते हैं टॉपिक पर। वैसे यहाँ पे थोड़ा सा थियरी इसमें ज़्यादा है प्रैक्टिकली, और प्रैक्टिकल भी है बट थोड़ा कम है, बट दोनों चीज़ें हम लोगों को कवर करना है। ऑब्वियसली exam लेवल पे हम लोग training दे रहे हैं, इकोसिस्टम इंडस्ट्री में जो भी काम होता है उस लेवल पे training दे रहे हैं, तो ऑलरेडी सब चीज़ सीखना पड़ेगा। Man pages are viewed with the man command and provide information are component of a Linux system such as file, commands and functions. तो man command क्या करता है, व्यू करता है आपकी कमांड्स को, आपकी डिटेल्स को, है ना, उसकी इंफॉर्मेशंस को कि क्या-क्या उसके अंदर है और उसके पूरी प्रॉपर्टीज़ को आप रीड कर सकते हो एज अ डॉक्यूमेंट के अंदर। अगर हम लोग यहाँ पे किसी भी कमांड्स के बारे में या किसी भी ऑप्शंस के बारे में, फंक्शन के बारे में रीड करना चाहते हैं तो we can use man command, इधर we can use pinfo command. दोनों के थ्रू आप काफ़ी डिटेल में किसी भी कमांड, किसी भी डॉक्यूमेंटेशन के ऑप्शन को काफ़ी अच्छे से आप पढ़ सकते हो। ये पूरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे मिलेगी। प्रैक्टिकल हम लोग इसको देखेंगे।
ये एक तरीके का सोर्स है जिसके थ्रू जो भी डॉक्यूमेंटेशन अवेलेबल है हमारे लोकल सिस्टम में manual pages को लेकर, उसकी इंफॉर्मेशन हम यहाँ से रीड करते हैं। मैन कमांड जो है, सॉरी man page जो है या manual page जो है, मैन मैन का फुल फॉर्म आप बोल सकते हो मैनुअल है। और ये जो पेज है ये हेल्प करता है फाइंड करने के लिए काफ़ी डिटेल्स या ज़्यादा डिटेल्स आपकी जो भी कमांड्स हैं उनके ऑप्शंस के बारे में, सिनॉप्सिस के बारे में, right. Man provide manual or commands, sorry for commands, जो भी आपकी कमांड्स होती है उसका मैनुअल आप यहाँ पे कर सकते हैं। और मैन कमांड्स अगर आप एक बार ओपन कर लेते हैं तो उसको क्वाइट करने के लिए क्यू की प्रेस करेंगे और ऑटोमेटिक आप क्वाइट कर जाएंगे। फॉर एग्जांपल के लिए मैं यहाँ पे एग्जांपल दूँ, man space pass W D. अगर पास डब्ल्यू डी एक्चुअली होता है यूजर के पासवर्ड को चेंज करने के लिए, बट मुझे ये देखना है कि पास डब्ल्यू डी का पूरा डिटेल क्या है, पास डब्ल्यू डी का फंक्शन क्या होता है, इसको यूज़ कैसे करना है, तो सब कुछ कैसे पता चलेगा। तो सिंपल मैं अपने लाइनक्स मशीन पर लिखूंगा man space pass W D and simple यहाँ पे एंटर कर देंगे। Man stand for manual, pass W D password change करने के लिए होता है, और एंटर करते ही आपको इसके बारे में इंफॉर्मेशन डॉक्यूमेंट रीड करने को मिल जाएगा। अब देखो manual page pass W D one line line one, press H for help और क्यू टू क्वाइट। यहाँ पे भी पूरी डिटेल में चीज़ें मेंशन करता है, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी समझने में, बट this is helpful. अब यहाँ पे सिनॉप्सिस इसके यूज हो सकते हैं, लाइक स्मॉल के एंड हाइफन या माइनस बोल सकते हो या इसको हाइफन बोलो। यहाँ पे अगेन एक हाइफन एल है, हाइफन यू है, हाइफन एफ है, डी है, ई है, ऐसे करके सारी चीज़ें हैं। और इन ये पास डब्ल्यू डी के समझ लो कि एक सिनॉप्सिस और इनके अकॉर्डिंग इन पे एक्शन होता है, इन पे काम होता है, राइट। डिस्क्रिप्शन डिटेल डॉक्यूमेंट के बारे में पढ़ सकते हैं कि pass W D utility is use to update user authentication token, जो कि पासवर्ड बेस्ड टोकन के लिए होता है कि आप अपने यूजर के पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं उसके लिए है। This task is achieved through calls to the Linux PAM and uh, Live Users API. Essentially is initialize itself as a passwd service with Linux PAM and utilize configure, configured password module to authenticate and then update a user password. A simple entry in the global Linux PAM configuration file for this service would be password service entry that does strength checking of a proposed password before updating it.
अब इसके आगे अगर आपको पढ़ना है, कुछ भी अगर इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पे पढ़ रहे हो, सब कुछ बता रहा है वही कि ये पर्टिकुलर कमांड है पासवर्ड चेंज करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसके टोकन को ऑथेंटिकेट टोकन टोकन ऑथेंटिकेशन को चेंज करने के लिए किया जाता है, ओके। और जब भी यूजर पासवर्ड को लॉगिन करता है तो ऑथेंटिकेशन जो भी वो देता है तो उसका टोकन के साथ मैच होना चाहिए, तभी वो पासवर्ड वेरीफाई होगा एंड then आगे एंट्री करेगा। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे इसी से रिलेटेड है। हम लोग यहाँ पे जब यूज़र वगैरह बनाएंगे तो इसके बारे में पूरी डिटेल में पढ़ेंगे। अभी हम लोग आगे बढ़ते हैं कि मुझे इसके आगे कुछ पढ़ना था तो मैं यहाँ पे स्पेस बार की प्रेस करता हूँ। देखो मैंने कहाँ तक पढ़ लिया, a proposed password before updating it. तो इसके आगे मैंने जैसे ही स्पेस की प्रेस किया, अब देखो यहाँ पे जस्ट ऊपर देखो यहाँ पे था, और मैंने जैसे ही नया नया स्पेस बार प्रेस किया तो यहाँ पे पूरा एक नया पेज आ गया। एंड आप यहाँ से आगे का पढ़ सकते हो कि क्या चीज़ है, कैसे है, कैसे काम करता है। इसके ऑप्शंस के बारे में हाइफन के जो होता है कीप टोकन्स होता है, हाइफन के का यूज़ क्यों किया जाता है, हाइफन एल है लॉक के लिए है, इसका यूज़ क्यों किया जाता है। आप इसको स्क्रॉल डाउन करके भी पढ़ते हुए जा सकते हो आगे, बट एक एक पेज पढ़ने के लिए यहाँ पे स्पेस बार का आप इस्तेमाल करेंगे एंड then obviously आ जाएंगे। ऑथर कौन है एंड एवरीथिंग सब कुछ यहाँ पे आपको मिलेगा। क्यू की प्रेस कर देंगे, अब फाइनली क्वाइट कर जाएंगे। तो यहाँ पे पूरा आपने एक डिटेल देखा कि मैन के थ्रू मैंने पास डब्ल्यू डी का पूरा डिटेल पढ़ लिया। अब आपको अगर मान लिया कि पास डब्ल्यू डी के कुछ कमांड्स सिनॉप्सिस या ऑप्शंस के बारे में जानना है तो ऑब्वियसली वहाँ से आप चीज़ों को देखकर अपनी कमांड्स को पूरी तरीके से कर सकते हो कंप्लीट, राइट। तो सब कुछ आप यहाँ पे समझ लो कि सीख जाओगे। इवन then अगर मैं यहाँ पे आ, कोई भी यहाँ पे लाइक इसके कमांड्स और नेविगेशन के बारे में देखें, सर्चेस के बारे में देखें तो क्या होगा, लाइक स्पेस बार जो होता है ये पूरा का पूरा वन स्क्रीन डाउन करने के लिए होता है, स्क्रॉल फॉरवर्ड और डाउन वन स्क्रीन, एक पूरा पेज आपको डाउन करके देगा। पेज डाउन जो होगा scroll forward down one screen, okay, forward down करेगा, पेज डाउन। पेज अप जो होगा अप की तरफ लेकर जाएगा। तो ये सब की होती है। आपने पेज ओपन कर लिया, अब यहाँ पे आप स्पेस बार यूज कर रहे हो या पेज अप की यूज़ कर रहे हो, वो सब यहाँ पे मैटर करता है। पेज डाउन की यूज़ कर रहे हो, सारे जो हमारे ऑप्शंस होते हैं यहाँ पे देख सकते हो, ये page up, page down, okay, तो सारे ऑप्शंस यहाँ पे दे रहे हैं। क्यू की प्रेस करके ये आप चेक करेंगे एग्जैक्टली यहाँ पे मिलेगा, सब यहाँ पे लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो पूरा का पूरा आप जो डॉक्यूमेंट रीड कर रहे हो, वहाँ पे इंफॉर्मेशन रीड कर रहे हो, उसका यहाँ पे आपको डिटेल देखने को मिलता है कि क्या-क्या शॉर्टकट की हैं जिनके थ्रू आपको फॉलो करना है। तो इसमें से कुछ याद रखना, लाइक स्पेस बार याद रखें, page up page down, already ये सब पता ही होता है कि क्या हो, क्या है इसका मतलब, ये सारी चीज़ें क्यों क्वाइट करने के लिए है मैन कमांड को, ये ध्यान देंगे।
मैन पेजेस को रीड करने का कुछ यहाँ पे हम लोग डिटेल देखते हैं कि each topic is separated into several parts. जो भी टॉपिक है आपने मैन पेज में देखा कि अगर मैंने कोई भी चीज़ ओपन किया तो बहुत सारे पार्ट में है, नेम, सिनॉप्सिस, डिस्क्रिप्शन, अनदर मैंने यहाँ पे देखा ऑप्शंस, अनदर मैंने देखा, तो बहुत सारे ऑप्शंस की detail plus author detail, exit code, है ना, configuration to, sorry confirming to, बहुत सारी इंफॉर्मेशन के साथ यहाँ पे अवेलेबल होता है। तो वही यहाँ पे कह रहा है कि जो भी जितने भी पेज हैं वो सभी बहुत सारे पार्ट में डिवाइड होते हैं। Most topic share the same heading and are presented in the same order. बहुत सारे इसमें से टॉपिक होते हैं जो कि सेम हेडिंग या सेम ऑर्डर में प्रेजेंट किए गए होते हैं, right. Typically a topic does not failure sorry does not feature all headings because not all headings apply for all topic. Coming sorry common heading are. तो कह रहे हैं यहाँ पे कि जो भी हमारे टिपिकल टॉपिक होते हैं हमारे पर्टिकुलर, वो एक जैसा सारी हेडिंग्स दिखेगा या जितनी भी सारी हेडिंग्स होती हैं वो सब हेडिंग का एक पर्टिकुलर फंक्शन नहीं होता या एक जैसा उनका काम नहीं होता, हर एक का एक स्पेसिफिक टास्क होता है। जितने भी वहाँ पे ऑप्शंस दिए होते हैं उन सभी का एक स्पेसिफिक टास्क होता है कि हाँ किस ऑप्शन को किस पर्टिकुलर पर्पस के लिए दिया गया है। ओके, कोई भी आप हेडिंग दे रहे हो उसके अंदर जो भी कंटेंट आपको मिल रहा है, कोई भी ऑप्शंस आपको देखने को मिल रहे हैं, उन सभी का एक स्पेसिफिक वैल्यू होता है और उसके अकॉर्डिंग इंफॉर्मेशन आप पेज की रीड करते हैं। जैसे यहाँ पे कुछ हेडिंग्स के बारे में देखें, नेम हेडिंग है, सिनॉप्सिस है। आप यहाँ पे देख सकते हो कि बहुत सारी हेडिंग है। अब सिनॉप्सिस है, यहाँ पे भी हाइफन के और सारी चीज़ें हैं। अगर मैं इसका ऑप्शंस के अंदर आ जाऊँ, लेट मी शो, सिनॉप्सिस में भी हाइफन के हाइफन एल है। अगर मैं यहाँ पे सेम हेडिंग दिखाऊं लाइक हाइफन के, ऑप्शंस में भी सेम हेडिंग है। तो ऐसा नहीं है कि सारी हेडिंग के अंदर जो इंफॉर्मेशन रखी हुई है वो सेम है, हर एक इंफॉर्मेशन का एक स्पेसिफिक वैल्यू है। कोई इंफॉर्मेशन पूरी डिस्क्रिप्शन डिटेल के साथ दे रहा है, कोई इंफॉर्मेशन इन शॉर्ट डिफाइन कर रहा है, ब्रीफ में डिफाइन कर रहा है। यहाँ पे यही समझाने का मतलब टोटल है, राइट। ओवरऑल आते हैं फिर यहाँ पे, तो कह रहा है कि यहाँ पे नेम है, सिनॉप्सिस है, डिस्क्रिप्शन है। तो जो नेम है ये सब्जेक्ट नेम होता है और यूजुअली जो भी हमारी कमांड या फाइल होती है उसके बारे में डिफाइन करता है। वेरीफाई करता है ब्रीफ डिस्क्रिप्शन को, इसके बारे में ज़्यादा डिटेल यहाँ पे नेम के कॉन्सेप्ट में या नेम ऑप्शन में हेडिंग में नहीं मिलता है। बट सिनॉप्सिस जो होता है समरी दिखाता है कि इसके अंदर कितने सारे ऑप्शंस आप यूज़ करते हो, उन सभी ऑप्शंस का एक ब्रीफ हेडिंग क्या है या सिंटेक्स क्या होता है, लाइक हाइफन के हाइफन what ever जो भी यहाँ पे था आप देख सकते हो। लेट मी शो सिनॉप्सिस यहाँ पे। तो पास डब्ल्यू डी यहाँ पे देखो नेम, पास डब्ल्यू डी का पूरा नेम डिटेल है एंड पास सिनॉप्सिस में क्या कह रहा है कि ये पूरी ब्रीफ डिटेल है, लाइक सिंटेक्स, सिंटेक्स क्या फॉलो करना है किसी भी कमांड को ऑपरेट करने के लिए। ओके, तो ये चीज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, इसको मैनेज कर सकते हैं, राइट।
एंड अदर आप यहाँ पे इंफॉर्मेशन पढ़ लेंगे, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। बाकी ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जिसके बारे में आप जब manual page को पढ़ेंगे और किसी भी कमांड के बारे में एनालिसिस करेंगे तो आपको देखना पड़ेगा। यहाँ पे ऑथर डिटेल मिलता है, बग्स डिटेल मिलता है, सी ऑल्सो फाइल्स, है ना, एग्जाम्पल, एग्जाम्पल भी इसमें देखने को मिलता है कि स्पेसिफिक जो भी कमांड है उसका यूज़ कैसे करने को मिलता है। तो एग्जाम्पल हेडिंग में आप जा सकते हैं, कोई कमांड्स आपको नहीं पता कैसे यूज़ करना है, लाइक यहाँ पे चेक कर सकते हैं, ऑप्शंस हो गया एंड स्टेटस है, okay okay bug file configuration, ऐसे करके इसमें कहीं एग्जाम्पल से भी रिलेटेड इंफॉर्मेशन होगा कि क्या कैसे क्या करना है, तो उसको भी आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। रिमेंबर, ओके, आ, देखना पड़ेगा कहाँ पे है, ठीक है। तो ये सारी इंफॉर्मेशन के साथ यहाँ पे आ जाता है। अब यहाँ पे दे रहा है कि searching for man pages by keyword, अगर कीवर्ड के थ्रू मैन पेजेस को सर्च करना है तो हाइफन के लिखकर आप कुछ वैल्यूज टाइप कर सकते हैं और उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन यहाँ पे दिखा देगा। बट I am sure कि आप डायरेक्टली सर्च कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। टर्मिनल पे सर्च करने का स्पेसिफिक ऑप्शंस अलग से भी होता है, तो उसको भी आप फॉलो करके पेज को या पेज रीडिंग के समय देख सकते हो कि क्या चीज़ होता है। अब यहाँ पे man space hyphen K space pass W D अगर आप लिखते हो, लाइक देखो सिंपल यहाँ पे डिस्क्रिप्शन डिटेल में अगर मैं एक्सपेंड करता हूँ तो इसकी डिटेल्स क्या यहाँ पे आ रही है, like hyphen K keep tokens, okay. अब यहाँ पे देखो स्मॉल के है, अब ये कीप टोकन्स के बारे में दिखा रहा है कि the option hyphen K is use to indicate that the update should only be for expired authentication tokens, okay. But यहाँ पे तो अभी जो डॉक्यूमेंट है ये कह रहा है कि के अपर केस ऑप्शन परफॉर्म करता है फुल टेक्स्ट पेज सर्च के लिए, अपर केस, ओके, याद रखना अपर केस के लिए ये होता है। तो अपर केस के साथ आप पूरे टेक्स्ट पे रीड कर सकते हैं, बट कोई ज़्यादा आपको कॉन्सेप्ट यहाँ पे नहीं देखने को मिलता है। अगर मैं man space hyphen upper case K space pass W D space enter करता हूँ तो I think यहाँ पे सारी वही इंफॉर्मेशन आपको देखने को मिल जाती है। नेम है, सिनॉप्सिस है, बट सिनॉप्सिस में आप देखो डायरेक्टली क्या दे रहा है, थोड़ा सा ऑप्शन चेंज हुआ है, है ना। तो यहाँ पे कुछ तो चेंज थोड़ा दिख रहा है हमें, और जो पास डब्ल्यू डी की इंफॉर्मेशन है उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन आप देख सकते हो, है ना। डायरेक्ट आपको ऑप्शन और डिटेल मिल रहा है, हाइफन के, और ये इंफॉर्मेशन है पास डब्ल्यू डी से रिलेटेड। तो थोड़ा सा जो ब्रीफ डिटेल था वो अलग चेंजेस के अकॉर्डिंग दिख रहा है, बट हाँ it is it is good, आप इसके भी थ्रू जा सकते हो। बट I think इससे भी बेटर मुझे जो मैन स्पेस डायरेक्ट पासवर्ड था वो लगा। तो आप देख लेंगे जो भी दोनों है।
एंड जो भी डॉक्यूमेंटेशन रीड करना है आप उसको रीड करने के लिए या अनदर किसी भी डॉक्यूमेंटेशन को रीड करने के लिए आप जी एडिट का यूज़ कर सकते हैं। आप देखो जी एडिटर एक जीनोम फाइल एडिटर होता है जिसके थ्रू आप ग्राफिकली किसी भी फाइल को एडिट करने के लिए, पढ़ने के लिए या उसके इंफॉर्मेशन को रीड करने के लिए यूज़ कर सकते हो, राइट। तो यहाँ पे किसी भी डॉक्यूमेंटेशन को रीड कर सकते हो आप, ओके। बट जी एडिट क्या है, एक कमांड है और इसका पूरा ऑप्शन देखने के लिए वंस अगेन आप man space G edit type करेंगे तो आपको काफ़ी डिटेल यहाँ पे जी एडिट से रिलेटेड मिल जाएगा। अब देखो एक चीज़ और मैं यहाँ पे दिखा दूँ, मैं इसको क्यू करता हूँ, क्वाइट करता हूँ, क्यू क्यू करने के बाद जब हाइफन के आप लगाएंगे तो हाइफन के से रिलेटेड ये देखो अभी डायरेक्टली क्वाइट नहीं हो रहा है, हमें यहाँ पे कंट्रोल सी करना पड़ेगा तब ये क्वाइट होगा, ये ध्यान देंगे। उसके बाद अगर मैं यहाँ पे लिखता हूँ मैन स्पेस जी एडिट और जी एडिट के बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन दिखाओ, तो जी एडिट जो होता है text editor for the GNOME desktop, जो ग्राफिकल डेस्कटॉप है उसमें टेक्स्ट एडिटर का काम करता है। तो इसका डिस्क्रिप्शन देख सकते हो, ऑप्शंस देख सकते हो, सिनॉप्सिस देख सकते हो और इसके बारे में अदर इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से पढ़ सकते हो। इसके ऑथर कौन-कौन हो चुके हैं, इनका कैसे आ, चेंज हुआ है, हिस्ट्री और जो भी डिटेल्स है, तो ये सब चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाएंगी। वंस अगेन क्यू प्रेस करके क्वाइट करेंगे, बाहर आ जाएंगे। सबसे अच्छी बात है, ये छो-, छोटा सा ही चैप्टर है, यहाँ पे पी इंफॉर्मेशन, पी इन्फो लिखने के बाद आप सेम चीज़ फॉलो कर पाएंगे, लेकिन थोड़ा सा ध्यान देंगे, यहाँ पे कुछ चीज़ें समझने वाला है। मैंने इस, इसको थोड़ा सा इसलिए छोटा रखा क्योंकि मुझे एक और टर्मिनल यहाँ पे ओपन करना है। मैं एक टर्मिनल के अंदर टर्मिनल नहीं, नया टर्मिनल ओपन कर लेता हूँ, राइट। और मैंने इसको थोड़ा सा जूम किया। अब मैंने मैन स्पेस जी एडिट लिखा और एंटर किया। अब इधर देखो, और मैंने यहाँ पे लिखा PINFO space G edit और मैंने एंटर किया। अब दोनों ऑप्शन में क्या डिफरेंट आपको देखने को मिलता है, कंपेयर करके बताओ, कमेंट करके बताओ कि अगर ये भी डॉक्यूमेंटेशन रीड करने के लिए है इधर, और, और जो हमारा man page था manual page के लिए क्या डिफरेंस देखने को मिल रहा है। I think everything is everything is same, okay, सब कुछ मुझे सेम लग रहा है। बट हाँ, यहाँ पे नीचे सबसे ऑप्शंस चेंज हो रहा है, वीविंग लाइन 23/85, आप जो भी यहाँ पे लाइन वगैरह व्यू कर रहे हैं 27, 23 लाइन तक आप यहाँ पे विजिट कर रहे हो, टोटल 85 लाइन है। I think यहाँ पे कुछ ऐसा इन्फॉर्मेशन नहीं है। अगर मैं यहाँ पे स्पेस बार यूज़ करता हूँ तो अभी मैं 45 लाइन पर आ गया हूँ, 52% डॉक्यूमेंट मैं यहाँ पे रीड कर चुका हूँ। I think ये थोड़ा सा मुझे यूजफुल लगा कि मैं नंबर ऑफ लाइन कितना एक्सीड कर चुका हूँ, यूज कर चुका हूँ, कहाँ तक आ चुका हूँ, ये यहाँ पे आ रहा है। बट यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं था। बट जैसे आप स्क्रॉल करते हो, देखो हम यहाँ पे क्या दे रहा है कि line 1 press H for help or Q to quit. अब यहाँ पे जब मैं फर्स्ट पेज पे आ रहा हूँ फर्स्ट पेज पे तो 23 लाइन दे रहा है। दोनों में डिफरेंस क्या है आप देखो, यहाँ पे तो वीविंग लाइन दिखा रहा है, यहाँ पे लाइन वन दिखा रहा है। इसका मतलब यह है कि ये हमारा जो लाइन वन में है पूरा, ऐसा तो नहीं है। अगर मैं यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करके आ जाता हूँ या स्पेस बार करता हूँ, इधर स्पेस बार, तो कह रहा है कि 24 लाइन पे आप आ गए, ठीक है। स्पेस बार करते हैं तो 47, इधर भी लाइन दिखा रहा है। मैं ये नहीं कह रहा कि इधर लाइन नहीं है, बट हाँ लाइन का कुछ अपडेट इंफॉर्मेशन आप देखिए, इधर हमें लग रहा है कि बेटर वे से आप देख पा रहे हैं कि क्या है कैसे है। क्यू इधर भी प्रेस करेंगे क्वाइट कर जाएंगे, क्यू इधर भी प्रेस करेंगे क्वाइट कर जाएंगे, राइट। तो ये थोड़ा सा इंफॉर्मेशन यहाँ पे दे रहा है। नंबर ऑफ जो कॉन्सेप्ट है या जो डिटेल्स है सिमिलर है, तो थोड़ा सा जो पी इंफॉर्मेशन है उसमें नीचे की डिटेल अच्छी लग रही है, है ना। मे बी ग्राफिकल की वजह से मुझे ऐसा फील हो रहा है, बाकी आप ज़रूर कमेंट करके बताएं कैसा है क्या है। उसके अलावा नंबर ऑफ, जैसे कोई भी इंफॉर्मेशन पढ़ना है या एवरीथिंग है, लाइन बाय व्यू कर सकते हो और कितना परसेंट आप यूज़ कर चुके हो लाइन, वो भी आप देख सकते हो। अब देखो पी इंफॉर्मेशन और manual page के डिस्क्रिप्शन को रीड करने में क्या डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं, कंपेयर करना है अगर दोनों के बारे में, तो इसको I think पढ़ के मैं बताऊं और उसी चीज़ को वही करना कि पेज अप पेज डाउन के लिए क्या यूज़ किया जाता है, किस में क्या है, तो थोड़ा सा अनवांटेड ही वीडियो में <laughs> चीज़ें होंगी, बट हाँ आप इसको स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हो। पेज अप पेज डाउन के लिए स्पेस बार वगैरह यूज़ करते हैं, पेज अप की, पेज डाउन की, होम की, है ना, एंड टॉपिक के लिए एंड की, और ये सब चीज़ें हम लोग फॉलो करते हैं। ये पूरा यहाँ पे दिया हुआ है, क्यों क्वाइट करने के लिए प्रोग्राम को, ये सारी चीज़ें होती है। तो बहुत छोटा सा टॉपिक था manual पेजेस, और किसी भी कमांड के मैनुअल को पी इंफॉर्मेशन और मैन जी एडिट के थ्रू, मैन के थ्रू आप रीड कर सकते हो और उसके बारे में पढ़ सकते हो। होप वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक में, redirection, file link and everything सब कुछ, और अच्छा लगेगा। Thank you so much.